जय हिंद, स्वागत है Bhagat Singh GK class में। हम लोग देख रहे थे चौदह आठ दो हज़ार अठारह के क्वेश्चन पेपर थर्ड शिफ्ट के, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन का आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे telegram channel Bhagat Singh GK class से जुड़े, वहाँ पे तीस के तीस शिफ्ट का पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा। आसानी से आप लोग डाउनलोड करके अपने से सेट लगा सकते हैं। देखेंगे आज का पहला क्वेश्चन। दिए गए कथन पर विचार करें और तय करें कि निष्कर्ष में कौन सा तर्क दिए गए कथन का तर्क संगत के रूप में अनुसरण करता है। कथन क्या कह रहा है? कुछ कौवे मोर हैं। कुछ कौवे क्या हैं? मोर हैं। कुछ कौवे, कुछ कौवा, कौवा क्या है? मोर है, मोर है, ठीक। अगला क्या कह रहा है? सभी मोर बत्तख हैं। सभी मोर क्या है? बत्तख हैं, ठीक। कुछ बत्तख कबूतर हैं। कुछ क्या है? कबूतर हैं, ठीक है। निष्कर्षण क्या कर रहा है? कुछ बत्तख कौवे हैं, कुछ बत्तख, बत्तख यहाँ है, कौवा यहाँ है, ठीक है। सारा है तो फिर कुछ तो जरूर होगा। ये देखिए, ये डायग्राम देखिए, तो पहला सही है, पहला क्या है? सही। दूसरा क्या है? कुछ कबूतर मोर हैं, कुछ कबूतर, कबूतर यहाँ है, मोर यहाँ है, तो ये दोनों में कोई भी रिलेशन नहीं है। मोर यहाँ है, कबू मोर यहाँ है, कबूतर यहाँ है, ये दोनों के बीच कोई भी रिलेशन नहीं है। सेकेंड वाला क्या है? गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सिर्फ एक ही राइट आंसर होगा, केवल वन सही है। अगला क्वेश्चन, यदि ए बी दर्पण है तो दिए गए चार उत्तर विकल्प में से नीचे दी गई आकृति का सही दर्पण छवि कौन सा होगा? ठीक है, तो ये छवि दिए हुए हैं इसका और ये दर्पण है, तो पूछ रहा है सही छवि कौन सा बनेगा। तो ये इस टाइप से जो है, तो ये कैसा हो जाएगा? ऐसा। और ये जो अर्ध गोला है तो ये अर्ध गोला कैसे हो जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा। किधर आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे नहीं आएगा, इस साइड आएगा, नीचे की साइड आएगा, यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। और ये वाला दर्पण कहाँ चला जाएगा? ऐसा। तो ऐसा छवि जिसमें हो वो बनेगा, आकृतिक फोर सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 2016 की कौन सी हिंदी फिल्म प्रसिद्ध फोगाट, फोगाट, फोगाट परिवार से संबंधित है? कुश्ती, कुश्त, कुश्ती वाले से फिल्म से संबंधित है। तो ये दंगल फिल्म आया था 2016 में, जो कि फोगाट दो बहन की कहानी था, ठीक है, उसके बारे में दिखाया गया है, पूछा गया है।
भारतीय मूल के सत्य नडेला निम्नलिखित में कौन सी कंपनी का मुख्य कार्यकारी सीईओ है? तो ये किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का। माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ है। किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ है, माइक्रोसॉफ्ट। अगला क्वेश्चन, एक लंबे वृत्त जिसकी आधार की त्रिज्या उसकी ऊंचाई के बराबर है, आयतन का एक गोले के आयतन के बराबर है, तो शंकु तथा गोले की त्रिज्या का अनुपात पूछा है। अच्छा क्वेश्चन है, देखेंगे क्या कर रहा है कि एक त्रिभुज है, ठीक है, इसकी त्रिज्या जो है आर, इसका हाइट के बराबर है, आर बराबर एच है। तो पूछा है कि एक शंकु का आयतन एक गोले के आयतन के बराबर है, तो दोनों के त्रिज्या का अनुपात पूछा है, ठीक है। तो शंकु का आयतन होता है, शंकु का आयतन होता है one by three, one by three pi r square h, और गोले का आयतन होता है four by three pi r cube. गोले का आयतन हम लोग कैपिटल आर ले लिए और शंकु का स्मॉल are ले लिए, ठीक है। यहाँ से जो कटेगा कटा देंगे, पाई से पाई कटेगा, पाई से पाई कटेगा, ठीक है, थ्री से थ्री कटेगा, बच गया क्या, इसका भी वैल्यू क्या हो जाएगा, क्योंकि एच जो है आर के बराबर है, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, आर क्यूब हो जाएगा, और इधर क्या बचा, फोर कैपिटल आर क्यूब। तो यहीं पे हम लोग का वैल्यू निकालना है आर क्यूब का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर क्यूब बटे स्मॉल आर क्यूब, तो ऊपर क्या है चार, नीचे की कुछ नहीं है तो वन, इसका इस क्यूब हटाएंगे तो इसमें रूट चढ़ जाएगा, तो ये रूट थ्री और एक का रूट थ्री करेंगे तो रूट थ्री एक ही होगा, तो ये क्या हो जाएगा three root four is to one. Right answer क्या हो जाएगा, under root three root three four one, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, यदि द्विघातीय बहुपद x k minus one x square plus k x plus one का एक शून्य माइनस तीन हो तो के का मान क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे माइनस थ्री पुट करेंगे, ठीक है। जैसे के, के माइनस वन, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो माइनस तीन का स्क्वायर हो जाएगा तो कितना हो जाएगा नौ, फिर प्लस के, यहाँ पे क्या है माइनस एक्स है तो एक्स का वैल्यू क्या है minus three plus one equal to zero. इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन के माइनस नाइन, ठीक है, प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री के, थ्री के माइनस में होगा क्योंकि माइनस में चिन्ह है तो three k plus one equal to zero, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत। अब देख लेंगे थ्री के नाइन के में चला जाएगा तो क्या होगा, सिक्स के, ठीक है, ये प्लस में वन है, ये माइनस में है, तो क्या हो जाएगा माइनस एट बराबर जीरो। जब आठ को उस पार ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स के बराबर एट, ठीक है, तो के का वैल्यू हो जाएगा eight by six, eight by six, ठीक है, कटा देंगे कितना हो जाएगा फोर, क्या हो जाएगा, कटा देंगे तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा फोर बाय थ्री। लेकिन railway के तरफ से इसका आंसर गलत लिया गया है। क्या राइट आंसर क्या हो जाएगा फोर बाय थ्री, के का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर बाय थ्री। अगला क्वेश्चन, दी, दीन ए इलाही की स्थापना किसने की? तो, तो इसका स्थापना किसने किया था? अकबर किया था पंद्रह सौ बिरासी में। अगला क्वेश्चन क्या है, सत्रह मीटर कपड़े का मूल्य कितना है? सतहत्तर पाँच बटे सात है, तो प्रति मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो एक मीटर का दाम पूछा है, ठीक है, इसका वैल्यू इतना दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ, यहाँ क्या करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेंगे। तो अगर इसको गुना करेंगे तो सती सती उनचास की नौ हासिल बचा चार, सती सती उनचास और चार कितना हो गया तिरपन, उनतालीस और प्लस पाँच कितना हो गया पाँच सौ चवालीस बटे सात, चवालीस बटे सात। इस सत्रह से क्या करेंगे भाग दे देंगे, सत्रह से नीचे क्या करेंगे भाग दे देंगे। इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा फोर बाय फोर सेवन, ठीक है, चार चार गुना चार पर बटे सात हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दो pipe A B, A B दो पाइप है, एक खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकता है, ठीक है। एक साथ दोनों पाइप को चालू कर देने के बाद दो घंटे बाद यदि पाइप बी को बंद कर दिया गया, दो घंटे बाद पाइप बी को बंद कर दिया जाए तो शेष टंकी को भरने में ग्यारह घंटा लगता है। तो शेष को भरने में कितना लगता है, ग्यारह घंटा का समय लगता है। तो यहाँ से हम लोग समझेंगे, दो घंटे तक दोनों ने सात काम किया है, तो एक घंटा में करता है आठ काम, तो दो घंटे में कितना किया होगा दो बटे आठ, ठीक है, कट के हो गया एक बटा चार, यानी कि एक बटा चार भाग भर दिया होगा। टोटल भाग एक होता है, यानी कि कंप्लीट भाग कितना होगा एक, एक का इसको जितना भाग भरा है उसको घटा देंगे, तो वन बाय फोर घटा देंगे तो कितना हो जाएगा थ्री बाय फोर भाग बचा हुआ है, यानी कि भरने के लिए। ये कौन भर रहा है, ए भर रहा है बी भर, बी तो बंद कर दिया गया, ए भर रहा है ए, तो ए भर रहा है तो ग्यारह घंटा लग रहा है, लेकिन ग्यारह घंटा में दो घंटा बी का काउंट पहले ही कर चुके थे, दो घंटे का काम पहले ही इसका काउंट कर चुके थे, तो दो इसमें माइनस कर देंगे, कितना हो जाएगा नौ, नौ घंटा लगता है कितने भाग भरने में, थ्री बाय फोर भाग भरने में लगता है नौ घंटा। तो टोटल भरने में कितना लगेगा? टोटल क्या होता है, एक होता है, तो फोर बाय थ्री भरने में लगता है नौ घंटा, तो एक भरने में कितना लगेगा? टोटल भाग एक। तो यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, तिरछा तिरछी गुना कर देंगे, मान लिया एक्स, तो नौ बराबर हो जाएगा four three by four, three से थ्री बार में कटा, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व घंटा, ट्वेल्व घंटा लगेगा इसको भरने में। अगला क्वेश्चन, तर्क पर ध्यानपूर्वक विचार करें और निर्णय करें कि इसमें नीचे दी गई कौन सा अनुमान निहित है। तर्क है, भीषण शीतलहरी के चलते सरकार ने तत्काल प्रभाव से सभी विद्यालय को एक सप्ताह तक बंद रखने का आदेश दिया है। ये तर्क है। अनुमान क्या कहता है, शीतलहर एक सप्ताह तक जारी रह सकती है, रह सकती है, निश्चित नहीं है कि एक सप्ताह में खत्म हो जाए। चिंतित माता-पिता अपने बच्चे को एक सप्ताह के बाद भी स्कूल शायद नहीं भेजे। तो सरकार जो निर्देश दिया है तो वो शीतलहरी के अनुसार दिया है कि उसे एक सप्ताह में समाप्त होने की संभावना है, लेकिन ये बात फॉलो नहीं करता है, सिर्फ कौन फॉलो करता है, वन। तो क्या होगा, केवल एक अनुमानित है। अगला क्वेश्चन क्या है, एक कार चार घंटे में 240। हाँ, यहाँ पे क्वेश्चन में अंतर है, हिंदी में लिखा है 240, इंग्लिश में लिखा है 350। तो इंग्लिश वाला मान के ही चलना है, क्योंकि railway का कहना है कि अगर किसी प्रकार की गलती अगर होती है क्वेश्चन में तो वहाँ पे इंग्लिश वाला को फॉलो किया जाएगा, ना कि हिंदी वाला के। ठीक है, तो हम लोग 350 मान के बनाएंगे, अगर ये मान के बनाएंगे तो आंसर कुछ और आएगा। ठीक है, क्या कर रहा है, एक कार 350 किलोमीटर की दूरी, 350 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में तय करता है। ठीक है, चार घंटे में तय करता है, तो यहाँ से निकाल लेंगे एक घंटे में कितना दूरी करेगा, इसको कटा देंगे तो आठ चौके बत्तीस बचा कितना सात, सात, सात चौका अट्ठाईस बचा दो पाँच, यानी कि सतासी दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड है। अब कह रहा है कि यदि चाल में साढ़े बारह किलोमीटर की कमी कर दिया जाए, इसमें कह रहा है कि साढ़े बारह किलोमीटर की कमी कर दिया जाए तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा कमी कर दिया जाए तो कह रहा है कि 450 किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, तो 450 को 75 से डिवाइड कर देंगे, कितना हो जाएगा, 6 घंटा। तो ये दूरी कितने समय में तय करेगा, 6 घंटा में। अगर हम हिंदी मान के बनाते तो आंसर कुछ और आता। अगला क्वेश्चन, शिव ने एक कमीज को आठ प्रतिशत हानि पर, ये हानि का मतलब होता है हंड्रेड से कम, तो कितना हो जाएगा ninety two percent, ninety two percent यानी कि एक सौ चौरासी में बेचा। यदि उसे पाँच प्रतिशत लाभ कमाना हो तो कितना में बेचना चाहिए? पाँच प्रतिशत लाभ का मतलब कितना, एक सौ पाँच। एक सौ जो है वो हमेशा क्रय मूल्य होता है, अगर इससे कम में बेचे तो हानि होगा, इससे ज़्यादा में बेचे तो लाभ होगा। तो इसी का वैल्यू पूछा, मान लिए एक्स, तिरछा तिरछी गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ पाँच बटे बिरानवे। यहाँ कटा देंगे, कितना से कटेगा तो कटेगा ट्वेंटी थ्री से, ट्वेंटी थ्री से कटेगा, ठीक है, ट्वेंटी थ्री से, या चार से कटाइए ट्वेंटी थ्री टाइम में, और एक कटेगा चार चौके सोलह बच्चा कितना दो छियालीस बार में, फिर तेईस से कटेगा दो बार में, तो दो गुना एक सौ पाँच, दो गुना एक सौ पाँच कितना हो गया दो सौ दस। राइट आंसर क्या होगा दो सौ दस। अब कह रहा है कि एक अनुपात पाँच के अनुपात को दशमलव में लिखे। अनुपात का मतलब होता है एक बट्टा पाँच, ठीक है, इसी को दशमलव में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक नहीं जाएगा तो दशमलव, दशमलव दिए तो यहाँ पे जीरो कट जाएगा कितने बार में, दो बार में, तो क्या हो जाएगा जीरो दशमलव दो, ठीक है, ये राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एम्फीबिया पौधे को निम्नलिखित में किस समूह में रखा गया है? एम्फीबिया को रखा गया बायोफाइटा में। किस में रखा गया है? बायोफाइटा में। करा आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था किस प्रकार की गई है? तो तत्वों की व्यवस्था जो है आधुनिक आवर्त सारणी में उनकी परमाणु द्रव्यमान बढ़ते क्रम में सजाया गया, उसके परमाणु द्रव्यमान बढ़ते, जिसका ज़्यादा है वो लास्ट में आएगा, ठीक है, तो इस तरह रखा गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, किसी थैले में लाल और हरे गेंद का अनुपात इतना है, लाल कितना है चार और हरा कितना है नौ। यदि लाल सात लाल गेंद और मान लेते हैं इसमें एक्स जोड़ देते हैं, करा सात लाल और गेंद थैले में शामिल कर दिया जाए तो लाल और हरे गेंद का नया अनुपात क्या होगा? ये दोनों का अनुपात दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है पाँच अनुपात छः दिया हुआ है। तो पूछ रहा है थैले में हरे गेंद की संख्या कितना है, हरी गेंद की संख्या कितना है, ये हो गया। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा छः चौके चौबीस एक्स प्लस सच्छा के बयालीस, ठीक है, और नीचे क्या हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस एक्स, यहाँ क्या हो जाएगा पैंतालीस, यहाँ पे चौबीस एक्स, यहाँ पे पैंतालीस एक्स, अगर उधर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस चौबीस एक्स। जब इसको घटाएंगे तो कितना होगा बयालीस बराबर हो जाएगा इक्कीस एक्स। एक्स का वैल्यू यहाँ से निकल गया टू, ठीक है, एक्स का वैल्यू क्या निकल गया टू, एक्स यानी हरा, हरा कितना एक्स था नाइन एक्स, तो इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना हो गया अट्ठारह, तो हरे गेंद की संख्या कितना हो गया अट्ठारह। फरवरी 2018 से रियो ओलंपिक में रजत पदक विजेता पीवी सिंधु के कोच कौन थे? तो कौन थे? Pullela Gopichand. Sodium hydrogen carbonate को गर्म करने पर निम्नलिखित में कौन सी गैस छूटती है? तो कौन सी गैस छूटती है? Carbon dioxide. यहाँ क्या होगा, एक लेंस में दो प्लस डी और डायऑप्टर का शक्ति है, लेंस की किस्म और इसके फोकस लंबाई क्या होती है। जब कोई लेंस का प्लस में रहे तो क्या होता है, उत्तल होता है। क्या होता है, उत्तल होता है। और ये क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि फोर डी होता है, कितना होता है फोर डी, तो फोर डी से इसको डिवाइड करेंगे two by two by four D, तो क्या हो जाएगा zero point five dioptre metre, ठीक है, मीटर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित चित्र में कौन से समूह से एकदम अलग है? इसमें से अलग चुनने के लिए पूछ रहा है, तो इसका ऑप्शन सी होगा। ये सब ऊपर की ओर है, ऊपर की ओर है, ऊपर है, लेकिन ये सी क्या है, नीचे की ओर है, ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, यदि स्पून को प्लेट कहा जाए, प्लेट को ब्लो कहा जाए, ब्लोर को गिलास कहा जाए, तो गिलास को स्पून में पानी पीने के लिए उपयोग किया जाता है। तो स्पून है तो पानी पीने के लिए क्या चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो स्पून, स्पून का अर्थ प्लेट, प्लेट का अर्थ ब्लो, ब्लो का अर्थ गिलास, गिलास से पानी पीते हैं। गिलास को क्या चीज़ कहा गया है? गिलास को स्पून कहा गया है। इस क्या कहा गया गिलास को स्पून कहा गया है। तो पानी पीने के लिए हम लोग क्या चीज़ का यूज करेंगे? स्पून का, ठीक है। नीचे दिए शब्दों से दूसरे शब्द का चयन करें। चार में से तीन एक तरह के हैं, एक डिफरेंट है, वही चुनना है। शुक्र, धरती, बृहस्पति, शनि। शुक्र, धरती और धरती, बृहस्पति, शनि, ये सब में जो है धरती डिफरेंट होगा क्योंकि ये सब ग्रह हैं। क्या हैं ये सब? क्या है? ग्रह हैं। धरती कोई ग्रह नहीं है, तो धरती क्या हो जाएगा? डिफरेंट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, 2017 में पुरुष हॉकी एशिया कप की मेजबानी कौन से एशियाई शहर में की गई थी? तो 2017 में कहाँ किया गया था? ढाका में किया गया था। अगला क्वेश्चन, 2017 में मुंबई के महापौर के रूप में किसे चुना गया? तो एक ये विश्वनाथ महाडेश्वर। कौन है? विश्वनाथ महाडेश्वर। अगला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, एक बैग में एक रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के सिक्के हैं, यह मानते हुए कि ये सब का आपस में क्या है? बराबर है, बराबर है, ठीक है, क्या आपस में बराबर है? तो क्या कर रहा है कि बराबर संख्या में इस बैगों की कुल धन कितना है? तीन सौ अड़सठ है, तो सिक्कों की संख्या कितना होगा? ठीक है, जब ये सब बराबर है तो इसका सबको जोड़ के भाग दे देंगे, तो दस पाँच पंद्रह एक सोलह, सोलह से इसको डिवाइड कर देंगे, कितना होगा? सोलह दूना बत्तीस बचा चार, चार पर आठ अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि एक रुपया के तेईस, पाँच रुपया के तेईस और दस रुपया के तेईस सिक्का है। तो यही टोटल संख्या में पूछा है, तो यही तीनों को जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा? सिक्सटी नाइन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मार्च 2018 से संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित संघीय संचार आयोग का अध्यक्ष कौन भारतीय अमेरिकी है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अजीत पई। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, four by five plus four by seven को सॉल्व करें, तो इसका लघुत्तम ले लेंगे, कितना हो गया? पैंतीस। ठीक है, पैंतीस पाँच से कटेगा सात बार में, हो गया अट्ठाईस प्लस पाँच बार में कटेगा तो कितना हो जाएगा? चार, पाँच बार में कटेगा तो चार पंचे बीस, ऊपर कितना आ गया? फोर्टी एट, नीचे कितना आ गया? थर्टी फाइव। इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक बार में जाएगा फोर्टी थर्टी फाइव, बचा कितना? तेरह, तो क्या हो जाएगा? एक अनुपात तेरह बटे पैंतीस। राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक अनुपात तेरह बटे पैंतीस। अगला क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी की तीसरी अवधि में और आठवें समूह में रखी गई नोबल गैस का नाम बताइए। कह रहा है कि आवर्त सारणी के तीसरी, इस तरह जो है तीसरी और इधर से ऐसा ऐसा में आठवां गैस का नाम पूछ रहा है, तो उस वहाँ पे कौन सा गैस को रखा गया है? तो कौन सा गैस को रखा गया है? आर्गन को रखा गया है। आर्गन क्या है? नोबल गैस है, आर्गन को रखा गया है। ये सारा जितना भी नाम देख रहे हैं सब आर्गन ही, यानी कि नोबल गैसें हैं। निम्नलिखित क्रम में कौन से भिन्न चित्र का चयन करें। यहाँ पे देख सकते हैं ये जुड़ा हुआ है, ये भी जुड़ा हुआ है, ये भी जुड़ा हुआ है, ये भी जुड़ा हुआ है। ऑप्शन फोर जुड़ा हुआ नहीं है, तो ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। यदि किसी वस्तु को अवतल दर्पण की वक्रता केंद्र पर रखा जाता है तो इसकी प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? क्या कर रहा है, किसी वस्तु अवतल दर्पण में क्या कर रहा है, अवतल दर्पण में कहाँ वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र पर रखा जाए, वक्रता केंद्र पर रखा जाता है तो इसकी प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो क्या बनेगा, वास्तविक बनेगा और समान आकार का बनेगा। जितना आकार का वस्तु है उतने आकार का प्रतिबिंब भी बनेगा। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, सुबह एक्स और वाई एक पार्क में, सुबह एक पार्क में चलते हैं एक दूसरे के ओर, ठीक है, और वे मिलते हैं वो तो वाई की छवि एक्स के बाईं ओर बनता है। ये हो गया वाई, ये हो गया एक्स। क्या कर रहा है, सुबह तो सूरज इधर की ओर उड़ गया, सूर्य किधर उड़ गया, इधर। अब कह रहा है कि y की छाया x के बाईं ओर बनता है, y की छाया जो है x की बाईं ओर, x की बाईं ओर इधर है बनती है। तो पूछ रहा है कि शैडो, शैडो किधर बन रहा है, x के बाईं ओर। तो x किस दिशा में सामना करके खड़ा है, तो x का मुंह किधर है, इधर उत्तर की ओर। किधर खड़ा है, उत्तर की ओर। राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर। अगर y का पूछता तो y किस ओर हो जाता, दक्षिण, क्योंकि सवेरे के समय सूर्य कहाँ उगता है, पूरब की ओर ही उगता है। अगला क्वेश्चन, जबलपुर नदी किसके तट पर स्थित है? तो ये किसके तट पर स्थित है, नर्मदा के तट पर स्थित है। किसके तट पर स्थित है, नर्मदा के तट पर स्थित। सारे क्वेश्चन हम लोग देख चुके हैं। अगले शिफ्ट में अगला क्वेश्चन, अगले शिफ्ट का क्वेश्चन देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।